एनसीपी को आप किस तरीके से देखते हैं और क्या आप खुद Maharashtra का मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं? क्या एनसीपी आप कहां लेके जाना चाहते हैं? आज की तारीख पे पार्टी का नाम और सिंबल आपके साथ में है जब तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं होता है, लेकिन पार्टी को आप कहां ले जाना चाहते हैं? आपकी पार्टी Maharashtra में किस तरफ है? सेंटर लेफ्ट है, सेक्युलर है, क्या है?
पार्टी हमारी पार्टी सेक्युलर है।
और आप क्या मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं?
हमारे Maharashtra में शिव शिव यानी शिवाजी महाराज, शिव शाहू फुले अंबेडकर, इनकी विचारधारा से जो उन्होंने रास्ता दिखाया है वही रास्ते से हम आगे जाना चाहते हैं। और ये आगे जाते वक्त किसी ने हमें इसको रोक नहीं लगाई। वो बोले कि आपकी जो विचारधारा है वो आप चालू रखना, हमें उसमें कोई एतराज नहीं है, हम हमारा काम कर रहे हैं। Maharashtra में एक न एक दिन राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी जैसे 2004 में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी आई थी, उसी हिसाब से मुझे Maharashtra में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी लाना है,
आप मुख्यमंत्री बन हम्म,
आखिर में दो छोटे सवाल। एक, पांच बार उप मुख्यमंत्री बने हुए रिकॉर्ड जो है, मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं या नहीं?
जरूर बनना चाहता हूं। अगर मुझे Maharashtra ने सपोर्ट दिया, हमारे एमएलए ने सपोर्ट दिया, 145 ये फिगर, मैजिक फिगर Maharashtra की हम इकट्ठा करने में यशस्वी हो गए तो मैं जरूर बनना चाहता हूं।
और एक और आखिरी सवाल कि क्या कोई संभावना है कि इस चुनाव के बाद आप और sharad pawar एक बार फिर आ सकते हैं साथ में?
रिकंसाइलेशन की
हो सकता है राजनीति में, क्योंकि राज, Maharashtra की राजनीति में पिछले साल में बहुत कुछ,
ये देखो,
कुछ भी हो सकता है।
कुछ भी हो सकता है,
ये देखो, हमने जो लाइन ली है, हमने सब ने, प्रफुल्ल पटेल हो, सुनील तटकरे, छगन भुजबल, हसन मुशरिफ, धनंजय मुंडे, दिलीप वलसे पाटिल, सब सब हमारे साथियों ने, हमारे सब एमएलए नो, सब विधायकों ने वो लाइन उनको ठीक लगी तो हमें कोई एतराज नहीं है।
कोई ऐतराज नहीं है।
बहुत बहुत
वो लाइन हमने जो अभी लाइन ली है,
यानी उनको आपकी, आपके लाइन पर आना पड़ेगा, sharad pawar को आपकी लाइन पर आना पड़ेगा।
नहीं नहीं वैसा मैं नहीं बोल सकता, वो बहुत बड़े बुजुर्ग नेता है, राष्ट्रीय नेता है, मैं मुझे वैसा बोलने का अधिकार भी नहीं है।
मेरे
उनके जो साथी है वो सबको अगर ऐसा लगे कि ठीक है ये लाइन अपने को ठीक लगती है, उसी लाइन से हम चले आगे जाएंगे तो
मेरे मेरे ख्याल से जितना Maharashtra में चुनाव प्रेडिक्ट करना मुश्किल है, उतना ही Ajit Pawar के साथ इंटरव्यू करना मुश्किल है, उनको मनाना इंटरव्यू के लिए। आज हमने एक काम तो कर लिया है, मे बी चुनाव का प्रेडिक्शन भी शायद हम लोग कर लें पहल, पहली बार हिंदी में।
और शायद पहली, और शायद पहली बार हिंदी में, हिंदी में, यानी एक तरह से धीरे धीरे एक नेशनल इमेज आपकी बनने जा रही है। सर मैं आपको एक बता दूं, नरेंद्र मोदी जी 2012 में जब चुनाव जीते थे गुजरात में, चुनाव के बाद पहली बार उन्होंने जब स्पीच की थी वो हिंदी में की थी, गुजराती में नहीं, वो भी अहमदाबाद में। तो कौन जाने कल क्या हो Ajit Pawar जी, कौन जाने।
ठीक है, thank you.
Thank you बहुत।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। Thank.